साथियों एक दौर था जब हमारे हाँ रिफॉर्म्स की बहुत बाते होती थी कभी मजबूरी में कुछ फैसले दिये जाते थे कभी दबाव में कुछ फैसले हो जाते थे तो उन्हें रिफॉर्म कह दिया जाता था इस कारण इच्छित परणाम नहीं मिलते थे अब यह सोच और एप्रोच दोनों बदल गई है हमारे लिए रिफॉर्म का मतलब है रिफॉर्म नीती आधारित हो टुकड़ों में नहीं हो होलिस्टिक हो और एक रिफॉर्म दूसरे रिफॉर्म का आधार बने नए रिफॉर्म का मार्ग बनाए और ऐसा भी नहीं है कि एक बार रिफॉर्म करके रुप गए ये निरंतर सतच चलने वाली प्रक्रिया है बीते कुछ वर्षों में देश में डेड़ हजार से जादा कानूनों को समाप्त किया गया है इजब बिजनेस की रैंकिंग में भारत आज से कुछ साल पहले 134 वे नंबर पर था आज भारत की रैंकिंग 63 है रैंकिंग में इतने बड़े बड़लाव के पीशे अनेकों रिफॉर्म्स है अनेकों नियमों कानूनों में बड़े परिवर्तन है रिफॉर्म्स के पती भारत की इसी प्रतिवद्धता को देख कर विदेशी निवेशकों का विश्वाद भी भारत पर लगातार बढ़ रहा है कोरोना के इस संकट के समय भी भारत में रिकॉर्ड एफडियाई का आना इसी का उदान है